Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए BANKS में बहुत पैसा है और ऑलरेडी स्टॉक काफ़ी पीक पे जा चुके हैं। बिल्कुल जैसा आप देख रहे होंगे आईसीआईसीआई बैंक एंड ऑल काफ़ी पीक पे ऑलरेडी जा चुके हैं, लेकिन यहाँ पे हम देखेंगे सौ रुपये के अंडर के दो ऐसे SHARES जो कि काफ़ी पोटेंशियल रखते हैं ग्रोथ के लिए, काफ़ी पोटेंशियल, स्ट्रॉन्ग पोटेंशियल। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, पोटेंशियल तो रखते हैं, अभी इनमें मोमेंटम धीरे धीरे आ रहा है, इनमें अभी ज़्यादा मोमेंटम आया नहीं है। मतलब बिल्कुल सही मौका, सही टाइम, सौ रुपये के दो SHARES आपको करेंगे मालामाल बैंक के। चलिए एक नज़र देखते हैं इन दोनों स्टॉक को छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। ये देखिए, अगर आप बैंक के स्टॉक्स को देखेंगे तो आईसीआईसीआई बैंक ऑलरेडी 40-50% के आसपास रिटर्न दे चुका है, बिल्कुल पीक पे है। कोटक बैंक बिल्कुल पीक पे है, एसबीआई जबरदस्त उछाल देखने को मिल रहा है, और इसी तरीके से आप एचडीएफसी बैंक, ये सब बैंक बिल्कुल उछल गए हैं भाई। लेकिन सौ रुपये के भीतर के कौन से बैंक है जिसकी आप बात कर रहे हो? जी हाँ, पहला स्टॉक यहाँ पे जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो आप देखिए और समझिए, फेडरल बैंक लिमिटेड की मैं बात कर रहा हूँ। फेडरल बैंक लिमिटेड, राकेश झुंझुनवाला जी की जबरदस्त होल्डिंग है और रिसेंटली इन्होंने और माल इसमें खरीदा है जब ये गिरावट इसमें आई थी। तो लंबे समय के लिए सोचिए, और फेडरल बैंक 18,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन इसका अभी है, नब्बे रुपए का प्राइस है, अभी अस्सी रुपए के आसपास जा गया, चला गया था जब मैंने आ, लास्ट वीडियो जब इसके बारे में बनाया था कि भैया इस स्टॉक में सपोर्ट लेवल के पास आ चुका है, बाउंस बैक होगा, और देखिए वहां से नब्बे रुपए के आसपास ऑलरेडी आ चुका है। बढ़िया bank, no doubt. Profit growth बहुत ही जबरदस्त है, पिछले तीन साल का एवरेज प्रॉफिट ग्रोथ चालीस परसेंट के आसपास है, जो कि अपने आप में काबिल तारीफ है। यही क्वालिटी इसकी है जो इसको काफी आगे पहुंचाती है। लास्ट ईयर जब मिड कैप और स्मॉल कैप में गिरावट आई थी तो ये शेयर भी काफी नीचे गया था। जरा सोचिए कितने नीचे जा सकता है। बुक वैल्यू के आसपास मिलने लग गया था, और कोई बैंक का शेयर अगर आप उसके बुक वैल्यू के आसपास मिलने लग जाए तो क्या अपॉर्चुनिटी है। देखिए सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट का इसका बुक वैल्यू है, sixty seven point eight zero का बुक वैल्यू है। अभी टेक्निकल पे देखेंगे, लेकिन टेक्निकल से पहले मैं आपको कुछ चीजें दिखाना चाहता हूं, उसको समझिए। बारह हजार करोड़ का रेवेन्यू और प्रॉफिट पंद्रह सौ सोलह सौ करोड़ का प्रॉफिट, लगातार बढ़ता हुआ प्रॉफिट, यही पॉजिटिविटी इस शेयर की है। इसीलिए ये शेयर बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का माना जाता है, और वो भी बैंकिंग सेगमेंट में। अगर मैं क्वार्टर की बात करूं तो सितंबर <coughs> 2019 कैसा परफॉर्मेंस था वो आप देख लीजिए। तीन हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ का रेवेन्यू, सितंबर 2018 2813 करोड़ का रेवेन्यू, नेट प्रॉफिट 280 करोड़ से बढ़ के 425 करोड़ हो गया। यही तो नंबर्स हैं, यही तो पॉजिटिविटी है जो दिख रही है बैंक के शेयर में। अब देखिए टेक्निकल और समझिए शेयर को टेक्निकलिटी पे।
देखिए इसमें आपको बहुत सारी लाइंस दिख रही होंगी। देखिए मैं कई सारी लाइंस ड्रॉ करता हूँ, सपोर्ट, ट्रेंड, इन सबको ड्रॉ करता हूँ। तो लास्ट टाइम जब ये गिरावट आई थी, आप देखिए बिल्कुल डाउन ट्रेंड की लाइन जो मैंने ड्रॉ कर रखी है, और गिरावट आते आते एक चैनल को फॉलो करता करता, आप ये देखिए इसको अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँ लाइन को, तो एक चैनल को फॉलो करता करता ये स्टॉक काफ़ी निचले लेवल यानी कि उसी रेंज तक गया था जहाँ पे इसकी बुक वैल्यू थी 67 की रेंज। बुक वैल्यू के पास आते ही लोगों ने खरीदारी स्टार्ट करी। और क्यों नहीं खरीदेंगे भाई, अच्छा शेयर है, इतने सस्ते प्राइसिंग पे मिल रहा है और दिख रहा है कि हाँ भाई अपने रेंज पे आ गया, तो खूब खरीदारी हुई और नो डाउट उसके बाद स्टॉक ने भी अच्छा रेस्पॉन्स दिया। और अच्छे रेस्पॉन्स के चलते स्टॉक ये देखिए अक्टूबर 2018 से उछल के जुलाई 2019 तक, जब तक अनाउंसमेंट नहीं होती निर्मला सीतारमन जी की, तब तक ये देखिए 110 के लेवल पे चला गया। मतलब 70 रुपये का शेयर जो है 110 के लेवल तक जाना, 40 रुपये का उछाल, ये मान के चलिए कि 50% का जंप इसने कर लिया। लेकिन उसके बाद इस स्टॉक में गिरावट आई। अब ध्यान दें इस पॉइंट को, इस स्टॉक में गिरावट आई, यहाँ पे GOLDEN CROSS ओवर बन चुका था, ये एंट्री का मौका आप देखिए 79 की रेंज में था। गिरावट आने के बाद ये स्टॉक बिल्कुल नीचे गया। नीचे जाने के बाद जो सपोर्ट रेंज जो हमने पहले भी बताया था, अभी भी बता रहे हैं, देखिए बिल्कुल सपोर्ट रेंज ऐसा लग रहा था कि एटीज़ की रेंज में सपोर्ट लेगा, क्योंकि कई बार इससे पहले ये स्ट्रॉन्ग रेंज रही है, तो एटीज़ की रेंज में से सपोर्ट लेना था और डेफिनेटली अगस्त टाइम फ्रेम में एटीज़ की रेंज का सपोर्ट लिया गया और शेयर फिर से जंप हुआ। जब निर्मला सीतारमन जी का 20 सितंबर वाला अनाउंसमेंट था तो स्टॉक वापस 99 के लेवल पे चला गया था। लेकिन देखिए भाई 99 के लेवल पे जब वापस नीचे गिरा तो फिर से वही सपोर्ट लिया और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये कंसोलिडेशन कंप्लीट होती हुई दिख रही है और स्टॉक बहुत स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के साथ अपने 200 डे मूविंग एवरेज के बिल्कुल पास जा रहा है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ पे बिल्कुल पास जाएगा। और यहाँ पे अभी वॉल्यूम का सपोर्ट मुझे नहीं देखने को मिल रहा, मुझे यहाँ पे वॉल्यूम का सपोर्ट चाहिए। अगर वॉल्यूम का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा तो शेयर में बड़ी उछाल आ सकती है, क्योंकि आगे का जो टाइम है वो काफ़ी क्रिटिकल जोन है। एक तो यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज की लाइन है 92 की रेंज में, तो यहाँ, और दूसरा ऊपर जो इसका रेजिस्टेंस जोन है एक 98 की रेंज में, तो यहाँ से लेके यहाँ तक एक बड़ा वॉल्यूम चाहिए। रेजिस्टेंस तभी पार होगा जब वॉल्यूम का उसको सपोर्ट मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट बात है। अब एक नज़र देखिए वीकली चार्ट पे मैं आपको लेके चलता हूँ, उसकी क्या स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। स्टॉक बढ़िया है नो डाउट, लेकिन वीकली चार्ट पे अभी ये रिसेंटली गिरा था तो काफ़ी नीचे आया था, आरएसआई नीचे गया था, लेकिन धीरे धीरे करके वापसी हो रही है। पिछले तीन वीक, इन तीन वीक्स में इसने पॉजिटिविटी जरूर दिखाई है, तीन बड़े पॉजिटिव टावर्स दिख रहे हैं और साथ में आरएसआई भी स्ट्रेंथ पकड़ रहा है और धीरे धीरे करके फिफ्टीज़ की रेंज में जा चुका है। एक बार आरएसआई 60 को टच कर ले तो एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिविटी मानी जाती है शेयर में। अब मैं लेके चलता हूँ आपको दूसरे शेयर की तरफ, उसको देखें और समझें। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा की। बैंक ऑफ बड़ौदा, अगर मैं बात करूँ पब्लिक सेक्टर BANKS की, तो मुझे एसबीआई के बाद जो बेहतरीन शेयर लगता है वो बैंक ऑफ बड़ौदा लगता है। और इस स्टॉक को चूज करने का जो मेन रीजन है वो इसमें आया हुआ मोमेंटम है। मोमेंटम बहुत स्पीड है और बहुत बढ़िया है, लेकिन इसकी बाइंग रेंज जो है वो अभी आपको रिसेंटली इसने बहुत पीक बनाया था, एक टॉप का पीक बनाया था और उसके बाद सही रेंज में ये स्टॉक आपको देखने को मिल रहा होगा। बयालीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन है और एक ऐसा स्टॉक है जो एक प्रॉफिटेबिलिटी दिखा रहा है पिछले तीन साल का एवरेज PROFIT बत्तीस तीस परसेंट के आसपास का, जो कि काफी इंप्रेसिव लग रहा होगा आपको। ये देखिए आप 1100 करोड़ 1500 करोड़ ये PROFIT दिखाया है इसने बैंक ऑफ बड़ौदा ने, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बाकी BANKS के कंपैरिजन में मुझे लगता है कहीं ना कहीं बैंक ऑफ बड़ौदा एक अलग एक अलग ही यहाँ पे खड़ा है बाकी पब्लिक सेक्टर BANKS को अगर आप कंपेयर करो देखो तो, तो यहाँ पे इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है बैंक ऑफ बड़ौदा का शेयर। और इसके रेवेन्यू को भी आप देखिए, कंसिस्टेंट जंप रेवेन्यू में भी आपको देखने को मिल रहा होगा। लेकिन अभी जो मैं आपको लास्ट क्वार्टर का PROFIT दिखाता हूं वो देखिए बीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू था और साथ में 853 करोड़ का इसने आपको PROFIT दिखाया था। ऑलमोस्ट मतलब कि 600 करोड़ से लास्ट ईयर सितंबर में 600 करोड़ था, इस बार 853 करोड़ का PROFIT। तो यही पॉजिटिविटी जो शेयर में है वो इसको आगे बढ़ाई जा रही है। टेक्निकल्स को देखिए और ज़रा समझिए, ज़रा फोकस कीजिए। रिसेंटली लास्ट अक्टूबर में जब गिरा था तो शेयर बिल्कुल नीचे जो 90 की रेंज में आ गया था, 90 की रेंज इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन था, नाइन्टीज़ की रेंज स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन। अब शेयर वहां से जंप हुआ, बहुत बढ़िया रैली दी और 140 की रेंज में आया। फिर से स्टॉक अभी जब गिरा है तो उसी रेंज में गया। अब देखिए फिर से जब स्टॉक गिरा बिल्कुल उसी रेंज में ये गया और उस पीक को बनाने के बाद जो पीक इसने मई 2019 में बनाया था, स्टॉक में लगातार गिरावट है। आप देख सकते हो कि किस तरीके से लगातार ये गिरावट है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है करंट लेवल पे जो डाउन ट्रेंड की जो लाइन मैंने ड्रॉ करी है ये पार हो चुकी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और स्टॉक में एक ऐसी पॉजिटिविटी आई है, ये देखिए आप पॉजिटिविटी का अगर आप लेवल देखें तो लो जो इसने 86 के आसपास का लो बनाया था वहां से बहुत बढ़िया स्ट्रेंथ इसको देखने को मिल रखी है। और 86 का जो ये लो था एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन का जो है काम किया, यहाँ पे आप देख लीजिए। और इस लो से अब एक चीज़ इसमें ध्यान दें, अब मैं कुछ बार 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 एक चीज़ आपको बताया करता हूँ टेक्निकल पैटर्न्स। अब मैं आपको इसमें एक टेक्निकल पैटर्न ड्रॉ करता हुआ दिखाऊं जो रिवर्सल पैटर्न आपको कहलाएगा। ये देखिए, ये देख रहे होंगे आप, इसको आप कहोगे शोल्डर, जो नीचे बना है ये आपका हो गया हेड, फिर बना है शोल्डर। तो इस पैटर्न को हम टेक्निकल में कहते हैं head and shoulder pattern, inverted head and shoulder जो बॉटम पे बनता है। और इसका मतलब कि शेयर में रिवर्सल आ रहा है और रिवर्सल के बहुत स्ट्रॉन्ग साइन होता है ये। अब ये पैटर्न बनता हुआ इसको पार कर चुका है और पार करने के बाद माना जाता है कि एक पुल बैक होता है इस लेवल के हिसाब से। तो ये सब आपके लिए एंट्री का मौका हो सकता है। तो देखिए, नजर बनाए रखिए बैंक ऑफ बड़ौदा पे। बैंक ऑफ बड़ौदा का ये डेली टाइम फ्रेम पे, वीकली टाइम फ्रेम में आपको फिर से दिखाना चाहता हूँ क्योंकि वहां से और क्लैरिटी मिलती है जब आरएसआई को हम देखते हैं। तो आरएसआई धीरे धीरे करके 50 की रेंज में जा चुका है। जैसे ही ये पीक बनाएगा, देखिए हेड एंड शोल्डर पैटर्न ऊपर बनता हुआ जाएगा तो ये 60 के आरएसआई को टच करता हुआ जब गिरावट आएगी तो आपके लिए एंट्री का मौका हो सकती है। तो नज़र बनाए रखिए क्योंकि बैंक ऑफ बड़ौदा एसबीआई देखिए लगातार भागे जा रहा है और बैंक ऑफ बड़ौदा में भी पूरे पूरे अच्छे, मैं कहूँगा इन्वेस्टमेंट के मौके, अच्छे अच्छे चांसेस आपको मिल सकते हैं, अच्छा पैसा बना के ये दे सकता है। तो यहाँ पे हमने दो स्टॉक्स को डिस्कस किया, एक तो राकेश झुनझुनवाला जी का शेयर, क्योंकि राकेश झुनझुनवाला की बहुत ज़बरदस्त होल्डिंग फेडरल बैंक लिमिटेड में है, बहुत ज़बरदस्त होल्डिंग मैं कहूँगा, और नब्बे रुपये का ये शेयर है। दूसरा हमने डिस्कस किया यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा, जो कि 105 106 के आसपास ट्रेड कर रहा है, लेकिन बड़ा पोटेंशियल सरकारी शेयर में उसके पास है, सरकारी BANKS में। तो ये दोनों शेयर जो आपके बहुत रेंज है, बहुत किफ़ायती SHARES हैं, काफ़ी सस्ते SHARES हैं और जिनमें पोटेंशियल बढ़िया है। एक पीएसयू सेगमेंट में जहाँ पे सारा LOSS में है वो PROFIT दिखा रहा है, और एक फेडरल बैंक जिसका PROFIT काफ़ी बेहतरीन है। तो दोनों पे नज़र बनाए रखिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी, और कमेंट के थ्रू आपकी अपनी राय जरूर बताएं इन दोनों स्टॉक्स के बारे में। आप क्या सोचते हो, क्या ये आने वाले टाइम पर अच्छी कमाई कर सकते हैं, क्या इनमें अच्छा रिटर्न मिल सकता है? तो इस चीज़ के बारे में आपकी अपनी राय कमेंट के थ्रू जरूर बताएं। And thank you, thank you for watching the video.